Hello and welcome to my YouTube channel. जैसे कि आपको पता है, हमने Child Labour को समझा, फिर उसके लॉज को समझा, then child abuse को समझा। Child abuse के जो लॉज हैं इंडिया में, जो इम्पोर्टेंट लॉज थे, वो मैंने आपको पढ़ाया। अब एक इम्पॉर्टेंट सेगमेंट जो Child Labour का है, जो डेटा है Child Labour पे, वो आपको याद रखना है, क्योंकि वहाँ से भी कुछ क्वेश्चंस आते ही आते हैं। और इस डेटा को आपको याद रखना है, उसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उनको आपको याद रखना है, जिसमें हम देखेंगे कि Child Labour किस दिन मनाया जाता है, किस कमेटी के तहत इसको बैन किया गया था, क्या डेटा है इंडिया का इस पर, किन स्टेट्स में सबसे ज़्यादा है, किन स्टेट्स में सबसे कम है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको लिख के रखने और याद रखने हैं। एक दो बार इनको आप गो थ्रू कीजिएगा, ये आपको याद रहेंगे। तो पहला पॉइंट आपको क्या याद रखना है? पहला पॉइंट आपको याद रखना है, Child Labour Day कब मनाया जाता है? Child Labour Day हर साल 12 जून को मनाया जाता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है 12 जून को। Child Labour theme क्या था इस बार 2024 में? Child Labour का थीम था सोशल जस्टिस फॉर ऑल, ठीक है, सोशल जस्टिस फॉर ऑल, ये आपको याद रखना है। Social justice for all and child labour, ये यहाँ से है, सॉरी, ये आपको याद रखना है, सोशल जस्टिस फॉर ऑल फिर हाइपन करके एंड Child Labour, ठीक है। Then उसके बाद ये social justice for all slash करके and child labour, okay. Then after उसके बाद Child Labour ये थीम था 2024 में। उसके बाद एक क्वेश्चन आता है child labour, child helpline क्या है, ठीक है, ये पूरे इंडिया में है और जे एंड के में भी है। अगर आपको ये बताया जाएगा कि चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर क्या है, वो है 1098, ठीक है, ये याद रखिएगा। इसको हम क्या बोलते हैं, 1098 child, child, child helpline in J and K and India. ये पिछली बार क्वेश्चन आया था, हम्म, इसमें जो, जो मेडिकल काउंसलर का पोस्ट आया था उसमें ये क्वेश्चन आया था। Top states in child labour India में कौन कौन से हैं? पहले नंबर पे है बिहार, ये इनके यहाँ सबसे ज़्यादा Child Labour हैं। Then lowest child labour सबसे कम कहाँ है इंडिया में? वो है सिक्किम स्टेट में, ठीक है। अच्छा, agency publishes report in India, India में कौन सी, कौन सा इंस्टीट्यूशन है, कौन सी एजेंसी जो पब्लिश करता है रिपोर्ट किस पे, Child Labour पे, वो है ministry of labour and employment, ये भी याद रखिएगा।
और then India की पोजीशन क्या है Child Labour में? India's number at the world level, India की कौन सी पोजीशन, इसको हम बोलते हैं Child Labour इंडेक्स भी याद रखिएगा। Child Labour इंडेक्स अगर आपको बताएगा कि आप बताइए कि चाइल्ड इंडिया में इंडिया की क्या पोजीशन है Child Labour इंडेक्स में, या वर्ल्ड लेवल पे कौन सी पोजीशन है इंडिया की Child Labour, 113 पोजीशन है, ठीक है, एक सौ तेरह, एक सौ तेरह नंबर पे है इंडिया वर्ल्ड में child labour. World's highest child labour कहाँ पे है? सब सहारन अफ्रीका में, ठीक है। Report according, report according 2013 report India has 7.8 million child labourers in 2013। अगर आप 2013 में कितना टोटल डेटा है इंडिया के पास, इंडिया के पास कितने Child Labour है, India has 7.8 million child labourers, ठीक है। According to the I L O, I L O बोलते हैं इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। यहाँ मिनिस्ट्री ऑफ Child Labour काम करती है, लेकिन इंटरनेशनल लेवल पे कौन सी कौन सी एजेंसी काम करती है उसको, उसको बोलते हैं I L O, International Labour Organisation of India, ठीक है। India has highest number of child labourers, India के पास सबसे ज़्यादा चाइल्ड लेबर, ये Child Labour है कहाँ से? 15 से 17 तक के रेंज में साउथ एशिया में, यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ये कहती है कि साउथ एशिया में सबसे ज़्यादा Child Labour इंडिया में है, ठीक है। Under N C P L, N C P L क्या है? ये है नेशनल Child Labour प्रोजेक्ट, ये इंडिया ने खोला था। इसके तहत एन सी पी एल याद रखिएगा, नेशनल Child Labour प्रोजेक्ट, इसके तहत 4.3 लाख चिल्ड्रन वर रेस्क्यूड। रेस्क्यूड मतलब उनको निकाला गया, जहां वो काम करते थे Child Labour, वहां से उनको निकाला गया, for from the work, work से निकाला, एंड रिहेबिलिटेटेड, और उनको रिहेबिलिटेट किया गया कब? 2013 में, यानी वर्क से निकाला गया जो, अ, under the age of 16 थे, 17 थे, उन्होंने अभी 17 60 एज क्रॉस नहीं की थी, 18, वो काम कर रहे थे अंडर द इस प्रोजेक्ट के तहत, नेशनल Child Labour प्रोजेक्ट के तहत उनको वहाँ से निकाला गया, स्कूलों में भेजा गया, उनको रिहेबिलिटेट किया गया, ठीक है, ठीक है। Rank of India in the Child Labour Index, वही 1/3 पोजीशन, ठीक है, 113 पोजीशन है इसकी। Then who banned child labour in India? India under the Gaur, Gaurav Prasad Swami committee, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, इस कमेटी ने इस पे रिपोर्ट दिया था। So state with highest labour वो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, बिहार, यूपी, राजस्थान, एमपी और महाराष्ट्र, इन स्टेट्स में सबसे ज़्यादा Child Labour पाया जाता है, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक पॉइंट्स हैं Child Labour पे जहाँ से क्वेश्चन आते हैं, और इसीलिए मैंने आपको ये अलग से पढ़ा है। ये आप डेटा याद रखिए, इसको आप लिखिए और इसको एक दो बार गो थ्रू कीजिए, इसको पढ़िए एक दो बार, ये खुद ही आपके दिमाग में रहेगा। जब आप इसको एक दो बार, दो तीन बार पढ़ेंगे, ये आपके दिमाग में खुद रहेगा और ये क्वेश्चन यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है और वो क्वेश्चन आपको इजीली निकल जाएगा। Okay, thanks.